साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Yournewdirection में। साथियों आज 8 फरवरी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती कट ऑफ मामले की सुनवाई होनी थी। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि दो बज के पंद्रह मिनट से सुनवाई होगी और आज शिक्षा मित्रों को साढ़े तीन बजे तक का ही समय दिया जाएगा। ये सारी न्यूज़ थी, लेकिन एकदम से अभी ये लिस्ट लगी हुई है कोर्ट में और कोर्ट में एक बदलाव हुआ है। कोर्ट नंबर 23 में आज जस्टिस श्री राजेश सिंह चौहान जी जो इस केस की सुनवाई कर रहे हैं कट ऑफ मामले की, वह नहीं बैठेंगे, क्योंकि आज उनकी जो सिटिंग है वो लंच के बाद डबल बेंच में कर दी गई है, यानी कि वह डबल बेंच में बैठेंगे। तो साथियों कोर्ट नंबर 23 में जस्टिस राजेश सिंह चौहान के ना बैठने के कारण आज उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो कट ऑफ मामले की सुनवाई होनी थी दो बज के पंद्रह मिनट पर, उसकी सुनवाई नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि आज justice Rajesh Singh Chauhan ji court number 23 में नहीं बैठेंगे, वह डबल बेंच में बैठेंगे। साथियों अब आपके मन में विचार आ रहा होगा कि भैया अब कब सुनवाई होगी, तो भैया ये है कि कल है शनिवार, परसों रविवार, दो दिन कोर्ट बंद रहता है, इसलिए डेट मिल गई है 11 फरवरी की। 11 फरवरी को दोबारा से सुनवाई होगी दो बज के पंद्रह मिनट से, यानी कि सोमवार 11 फरवरी को दो बज के पंद्रह मिनट से पुनः सुनवाई होगी कोर्ट नंबर 23 में जस्टिस राजेश सिंह चौहान की बेंच में। तो साथियों आज जस्टिस राजेश सिंह चौहान जी के ना बैठने के कारण कट ऑफ मामले की सुनवाई नहीं हो पाएगी। तो साथियों जिस प्रकार से कोर्ट में इस तरह की डेली एक ऐसी ऐसी न्यूज़ हो रही है इस शिक्षक भर्ती को लेकर, साथियों ये भर्ती कहीं ना कहीं फंसती हुई नजर आ रही है। तो देखते हैं आगे इस पे क्या-क्या होता है। फिलहाल आज की अपडेट ये है कि आज उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की सुनवाई कट ऑफ मामले की लखनऊ खंडपीठ में नहीं होगी। अगली सुनवाई 11 फरवरी दो बज के पंद्रह मिनट। तो साथियों अपडेट पसंद आई हो तो फटाफट वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि यहां पर सबसे पहले आपको अपडेट मिलेगी डायरेक्ट कोर्ट से। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए बाय।